Hello, very good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? चलो तो सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है RACEVA ACADEMY पर। एक बार सभी लोग बताएंगे कि आवाज़ क्लियर आ रही है और वीडियो क्लियर दिख रहा है, ऑडियो और वीडियो क्लियर है सभी लोगों को? चलो उम्मीद करता हूँ सभी सब कुछ क्लियर होगा। तो हमारी फिजिक्स की क्लास स्टार्ट हो गई है। कौन सी क्लास? फिजिक्स की क्लास। और फिजिक्स में हमारा चैप्टर नंबर 8 यानी हाइड्रोस्टैटिक्स चल रहा है। क्या? चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है हाइड्रोस्टैटिक्स और आर्किमिडीज प्रिंसिपल। आर्किमिडीज प्रिंसिपल, ठीक है, हाइड्रोस्टैटिक्स और आर्किमिडीज प्रिंसिपल। तो हाइड्रोस्टैटिक्स जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, द्रव स्थैतिकी। इसका हमने पिछला लेक्चर में आपको बहुत कुछ बेसिक बताया था, ठीक है, प्रेशर के बारे में, लिक्विड प्रेशर के बारे में कई सारी चीजें बताई थी, पास्कल लॉ बताया था। आज हम क्या करेंगे, उसके आगे द्रव स्थैतिकी और आर्किमिडीज का सिद्धांत, आर्किमिडीज का सिद्धांत। क्लियर? ये हमारा टॉपिक था। अब अगर हम बात करें तो पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था? पिछले लेक्चर में हमने प्रेशर के बारे में पढ़ा था कि दाब क्या होता है, फिर दाब के साथ साथ मतलब दाब कैसी यूनिट है वगैरह वगैरह सारी चीजें जानी थी। और उसके बाद क्या जाना था कि दाब, लिक्विड प्रेशर नहीं, द्रव दाब क्या होता है, द्रव के अंदर दाब किस प्रकार से काम करता है, ये सारी चीजें जानी थी। और उसके बाद द्रव दाब के कुछ नियम थे, हमने वो स्टडी किए थे। उत्प्लावन बल, अपथ्रस्ट फोर्स के बारे में बात करने वाले थे और करेंगे भी, आज भी करेंगे, कुछ कल भी किया था। अब हम क्या करते हैं कि अपने लेक्चर को आगे बढ़ने से पहले एक बार आप सभी को पूछना चाहेंगे, आप सभी से कंफर्म करना चाहेंगे कि जब आप आते हैं किसी लेक्चर में, बेसिकली जो साइंस का सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं, जैसे फिजिक्स एक साइंस का सब्जेक्ट है, तो साइंस के सब्जेक्ट में जब भी आप किसी नए लेक्चर में आते हैं तो आपका ये फर्ज होता है कि आप प्रीवियस लेक्चर में जो कुछ भी पढ़ाया गया है वो सब कुछ पढ़ के आए हों, ठीक है। अगर आप वो सब पढ़ के नहीं आए होंगे तो आपका हो सकता है आज के लेक्चर में प्रॉब्लम हो, और ये प्रॉब्लम से अगर आपको बचना है, ये प्रॉब्लम फेस करने से आप बचना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, केवल इतना सा काम करना है कि पिछला लेक्चर तैयार करके आना है। क्लियर? पिछला लेक्चर तैयार करके आना है। चलो तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। बेसिक, बेसिकली जितने लिखने वाली चीजें हैं वो सब मैंने पहले ही लिख रखी हैं, लिखने वाली चीजें मैंने पहले ही लिख रखी हैं। आपको क्या करना है, बस मैं उसको समझाऊंगा और पढ़ाऊंगा। तो हमारा जो लास्ट टॉपिक था उसमें था द्रव दाब के नियम, ठीक है। अपथ्रस्ट फोर्स वगैरह हम आज पढ़ेंगे। द्रव दाब के नियम यानी लॉज ऑफ लिक्विड प्रेशर, जिसके दो मैंने पहले बता दिए थे, दो पॉइंट मैंने कल एक्सप्लेन कर दिए थे, बाकी आज देखते हैं।
दो पॉइंट जो एक्सप्लेन किया था उसको रिवाइज कर लेते हैं एक बार, ठीक है। Hydrostatics Chapter का नाम है और हमारा टॉपिक जो चला था कल हमने प्रेशर के बारे में था और लिक्विड प्रेशर के बारे में जाना था। अब आज के टॉपिक में हम जानेंगे कि लॉज ऑफ लिक्विड प्रेशर यानी द्रव दाब के जो नियम होते हैं वो और क्या होते हैं। कल हमने दो की बात की थी, ये दो। पहला क्या था, द्रव दाब, द्रव जो होता है वो प्रत्येक बिंदु पर सदैव बाहर की ओर बल लगाता है। मैंने कल एक्सप्लेन किया था कि अगर किसी भी पॉइंट पर कोई द्रव है वो बल लगाएगा तो क्या होगा, हमेशा बाहर की तरफ, कभी अंदर की तरफ बल नहीं लगेगा, बाहर की तरफ बल लगाएगा, या तो ऊपर या तो इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में, कभी अंदर की तरफ बल नहीं लगाएगा। दूसरा था द्रव दाब यानी लिक्विड प्रेशर गहराई के समानुपाती होता है, यानी पी किसके प्रोपोर्शनल होता है, एच के। अब जाहिर सी बात है अगर कोई वस्तु है, पी का फॉर्मूला क्या होता है, पी का फॉर्मूला होता है डी एच जी, ठीक है, एच डी जी फॉर्मूला होता है। इसमें डी कांस्टेंट है और जी कांस्टेंट है, तो क्या बचा, एच। क्या बचा, एच। अब एच यानी हाइट, तो जो प्रेशर होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, हाइट के प्रोपोर्शनल। वही यहाँ पे लिखा है कि जो द्रव दाब होता है, हाइट के लिए डेप्थ के लिए एक ही बात है, हाइट यानी गहराई, डेप्थ यानी सॉरी हाइट यानी ऊंचाई, डेप्थ यानी गहराई। अब लिक्विड के केस में हाइट और डेप्थ एक ही चीज होती है, ठीक है। तो गहराई के समानुपाती होता है, यानी पी प्रोपोर्शनल टू एच, क्योंकि डी कांस्टेंट और जी कांस्टेंट, एक द्रव के लिए डी हमेशा सेम रहेगा, जी तो पूरे पृथ्वी पर सेम रहेगा, और एच, एच वेरिएबल है, यानी जो पी होता है यानी द्रव दाब होता है किसके कांस्टेंट होता है, एच के कांस्टेंट होता है। दो चीज हो गई। अब हमारे जो, अब हम ये तो कल टॉप कल पढ़ लिए थे हम लोग, ठीक है, ये सब कल पढ़ लिए थे। अब आज जो हमें पढ़ना है, आज जो हमें पढ़ना है वो क्या है, द्रव के भीतर किसी क्षैतिज तल में प्रत्येक बिंदु पर द्रव दाब का समान पर दाब का मान समान रहता है, ठीक है। द्रव के भीतर किसी क्षैतिज तल में प्रत्येक बिंदु पर दाब का मान समान रहता है। अगर ये चीज इंग्लिश में कहें तो in a liquid at same horizontal surface, at same horizontal surface यानी एक <coughs> एक ही क्षैतिज तल पर लिक्विड प्रेशर क्या होता है, हर पॉइंट पर समान रहता है। अब इसको समझते हैं। जैसे हमने एक वेसल बनाया, ठीक है, एक वेसल बनाया और इसमें पूरा पानी भरा हुआ है। अब अगर हम कोई एक क्षैतिज तल पकड़ते हैं, जैसे यहाँ पे हमने कौन सा क्षैतिज तल पकड़ा, ये वाला, ये क्षैतिज तल पकड़ा हमने। इस क्षैतिज तल पे देखा जाए तो क्या हाइट हर पॉइंट पर सेम रहेगी, यहाँ पे हाइट सेम, यहाँ पे हाइट सेम, यहाँ पे हाइट सेम, यहाँ पे हाइट सेम। अब इसको अलग अलग नाम दे देते हैं। इस पॉइंट का नाम ए वन, इसका ए टू, इसका ए थ्री, इसका ए फोर, ठीक है, सबका नाम अलग अलग है। इस पॉइंट का नाम ए वन, इसका ए टू, इसका ए थ्री, इसका ए फोर। अच्छा, ए वन का जो हमारा प्रेशर होगा क्या होगा, H D G, height into depth into gravity, sorry height into density into gravity, ठीक है, एच डी जी। प्रेशर आखिर में क्या होगा, प्रेशर यही होगा, प्रेशर तो यही होगा ना, P is equal to H D G, G constant D constant. एक ही लिक्विड के लिए डी हमेशा सेम रहता है, डेंसिटी सेम रहती है, ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पूरे पृथ्वी पर सेम रहता है 9.81। अब एच, एच की बात करें तो यहाँ पे हर पॉइंट पे देखा जाए, क्योंकि एक ही हॉरिजॉन्टल सरफेस है, ये एक ही हॉरिजॉन्टल सरफेस है।
ये एक ही हॉरिजॉन्टल सरफेस है ना, तो यहाँ पे सब हर जगह पे h की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी, यहाँ भी h, यहाँ भी h, यहाँ भी h, यहाँ भी h। तो जब हर जगह h की वैल्यू सेम, हर जगह d की वैल्यू सेम, हर जगह g की वैल्यू सेम, तो क्या हर जगह प्रेशर सेम नहीं होगा? हर जगह जो प्रेशर पड़ेगा वो सेम होगा कि नहीं होगा? आप लोग खुद बताइए। हर जगह जो प्रेशर पड़ेगा वो सेम होगा। P is equal to H D G, यानी pressure is equal to height into depth into gravity, या height into density into gravity. तो P के लिए मतलब किसी एक हॉरिजॉन्टल सरफेस के लिए H बराबर तो प्रेशर पूरा बराबर। यही बात कही है कि द्रव के भीतर किसी क्षैतिज तल में प्रत्येक बिंदु पर दाब समान रहता है। क्लियर? दाब समान रहता है। उसके बाद समझ में आ रहा है आप लोगों को? समझ में आना ही चाहिए, ठीक है, समझ में आना चाहिए। आगे देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन, मतलब अगला जो हमारा पॉइंट बनता है कि स्थिर द्रव में, स्थिर द्रव में किसी बिंदु द्वारा प्रत्येक दिशा में समान दाब लगाया जाता है। जैसे मैंने क्या बोला भाई, एक वेसल बनाते हैं, क्या करते हैं, एक वेसल बनाते हैं, एक पात्र जिसमें हमारा लिक्विड रखा रहेगा, ठीक है। ये हमारा छोटा सा पात्र है और इसमें क्या है, लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है, लिक्विड भरा हुआ है। अब इस पॉइंट पर हम देखें कि हमारा प्रेशर इस डायरेक्शन में P1 लग रहा है, ऊपर के डायरेक्शन में P2 लग रहा है, इस डायरेक्शन में P3 लग रहा है, इस डायरेक्शन में P4 लग रहा है। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि स्थिर द्रव में किसी एक बिंदु पर, यानी ये जो एक बिंदु है हमारा, इस बिंदु को हम अगर एक बिंदु माने तो इस बिंदु द्वारा हर दिशा में जो लगेगा वो बल दाब जो लगेगा वो समान लगेगा, यानी P1 बराबर P2 बराबर P3, ठीक है। किसी किसी द्रव में, किसी स्थिर द्रव में एक बिंदु द्वारा प्रत्येक दिशा में जो दाब लगता है कितना समान लगता है, यानी P1 इस दिशा में P1, ऊपर की दिशा में P2, इस दिशा में P3, इस दिशा में P4। तो P1 बराबर P2 बराबर P3 बराबर P4, मतलब हर दिशा में जो दाब लगेगा वो समान लगेगा। ये चौथा नियम होता है। इसी को इंग्लिश में अगर लिखा जाए तो इन ए स्टैटिक लिक्विड यानी स्थिर द्रव में the pressure exerted by a point is is same in every direction, ठीक है। In a static liquid the pressure exerted by a point is same in every direction. अब अगर वही बात करें तो समान गहराई पर दो द्रवों के बीच दाब का अंतर उनके घनत्व पर निर्भर करता है। तो सिंपल सी चीज है कि अगर देखो ये कोई लिक्विड है, ठीक है, ये इसको हम लिक्विड वन मान लेते हैं, ये लिक्विड वन है, ये लिक्विड टू है, ये लिक्विड थ्री है, तो सबका डेंसिटी अलग अलग होगा। इसका डेंसिटी इसका डेंसिटी डी वन होगा, इसका डेंसिटी डी टू होगा, इसका डेंसिटी डी थ्री होगा, ठीक है, सबका डेंसिटी अलग अलग है। तो अगर सब अगर सबको हम समान हाइट ले लें, ठीक है, सबकी गहराई समान हो, इसकी भी एच गहराई, इसकी भी एच गहराई, इसकी भी एच गहराई, तो देखो प्रेशर बराबर क्या होता है, पी बराबर होता है एच डी जी। अगर हमने एच समान ले लिया, जी समान होता ही है, तो प्रेशर किस पे निर्भर करेगा, डेंसिटी पे। तो जिसका डेंसिटी ज्यादा होगा उसका प्रेशर ज्यादा होगा, जिसका डेंसिटी ज्यादा उसका प्रेशर ज्यादा, क्योंकि हाइट सबकी बराबर है, जी तो हमेशा बराबर रहने वाला है। अब यहाँ पे क्या है, L one, L two, L three तीनों लिक्विड अलग अलग है, तो तीनों की डेंसिटी अलग अलग होगी। जिसकी डेंसिटी ज्यादा उसका प्रेशर ज्यादा, क्योंकि एच कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट है, एच कांस्टेंट जी कांस्टेंट, तो pressure is inversely proportional to, sorry, pressure is directly proportional to D density. Pressure density के समानुपाती है, अगर डेंसिटी अधिक तो प्रेशर अधिक, डेंसिटी अधिक तो प्रेशर अधिक, डेंसिटी कम तो प्रेशर कम। तो वही चीज लिखा गई है कि समान गहराई पर दो द्रवों, यानी समान गहराई है, दो अलग अलग द्रव है, ठीक है, ये अलग द्रव, ये अलग द्रव।
दो द्रवों की बात हो रही है तो इसको जरा हटाते हैं, इसको मिटाते हैं हम। हाँ, दो द्रवों की बात की गई है तो समान गहराई पर दो द्रव होंगे, एक दिन L1 है एक L2 है, दोनों की डेंसिटी अलग अलग है, एक की डेंसिटी D1 एक की डेंसिटी D2, ठीक है, एक की डेंसिटी D1 है एक की डेंसिटी D2 है, और दोनों की अगर समान हाइट पर देखा जाए, मतलब हाइट, दोनों की हाइट डेप्थ, हाइट करो या डेप्थ करो, दोनों की डेप्थ अगर एच एच ही हो तो हमारा जो प्रेशर होगा किस पर निर्भर करेगा, वो डेंसिटी पर निर्भर करेगा। At same height the liquid pressure of different pressure difference of two different liquids depends on the density. इन दोनों के बीच में जो प्रेशर में अंतर आएगा वो किस पर डिपेंड करेगा, वो जाहिर सी बात है डेंसिटी पर डिपेंड करेगा। क्लियर है कि नहीं? जाहिर सी बात है डेंसिटी पे डिपेंड करेगा। आगे देखा जाए, अब बात करते हैं हम अपथ्रस्ट की, यानी बॉयंट फोर्स। तो इसके बारे में मैं आपको बता रहा था कि एक ऐसा बल होता है जो कि किसी जल, किसी जल के अंदर अगर किसी भी वस्तु को इमर्स किया जाता है या डुबोया जाता है तो वो जो जल होता है वो उस वस्तु को बाहर फेंकने का प्रयास करता है। ठीक है, आप लोग एक, एक एक्सपेरिमेंट करिएगा, आपने किया भी होगा कि जब आप नहाने जाते हैं, जैसे ठंडी के दिन आ रहे हैं, ठीक है, तो ठंडी के दिन में इंसान क्या करता है, नहाने तो चला जाता है, बाथरूम में चला जाता है, पानी के सामने बैठ जाता है, बाल्टी में पानी चालू कर लेता है, लेकिन नहाने का उसका मन नहीं करता, तो वो कुछ ना कुछ करता रहता है। उसी के दौरान एक एक्टिविटी की जाती है, सॉरी, उसी के दौरान एक एक्टिविटी की जाती है कि क्या करते हैं, इंसान जो जग रहता है, मतलब जिस मग से नहाना होता है उसको क्या पानी में डुबोते हैं। तो जब भी उसको पानी में डुबोते हैं तो वो जो पानी होता है वो उस जग को बाहर फेंकने का प्रयास करता है। आप लोग खुद कोशिश करिएगा कि आपने कोशिश की कि जग को पानी में डुबोया जाए तो वो जो पानी होता है वो कोशिश करता है कि जग को उठा के बाहर फेंक दे। ठीक है, तो जग के उठा के बाहर फेंकने के लिए वो एक फोर्स लगाता है, वो जो फोर्स लगाता है उसी फोर्स को क्या कहते हैं, बॉयंट फोर्स। उसी फोर्स को अपथ्रस्ट कहते हैं और उसी फोर्स को हिंदी में उत्प्लावन बल कहते हैं। क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल। ठीक है, यानी उत्प्लावन बल वह बल है जो किसी वस्तु को अगर पानी में डुबाया जाता है तो पानी उसका विरोध करता है, पानी उसके इमर्शन का यानी उसके डुबोए जाने का विरोध करता है। वो चाहता है कि इसको, इसको मैं अपने पास क्यों रखूं, पानी का सिंपल सा कहना है कि इस जो ये वस्तु है, ये इस वस्तु को मैं अपने पास क्यों रखूं, वो निकाल के फेंकने का प्रयास करता है, और जिस बल से निकाल के फेंकने का प्रयास करता है उसे क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल। उसे क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल या बॉयंट फोर्स। क्लियर है? अब थोड़ा सा अपथ्रस्ट के बारे में देख लेते थोड़ा सा अपथ्रस्ट के बारे में देख लेते हैं। अपथ्रस्ट, अपथ्रस्ट यानी उत्प्लावन बल या बॉयंट फोर्स, इसको बेसिकली हम अपथ्रस्ट अपथ्रस्ट बोलते चलेंगे, बॉयंट फोर्स थोड़ा लंबा नाम है। तो किसी वस्तु को आंशिक रूप से डुबोया जाए या पूर्ण रूप से डुबोया जाए, अगर आप जग को थोड़ा सा डालें तो भी और पूरा डालें तो भी बाहर निकालने का प्रयास तो किया जाता है, और जिस बल से किया जाता है उसी बल को क्या कहते हैं हम, उसी बल को कहते हैं उत्प्लावन बल। तो किसी वस्तु को आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से पानी में डुबाया जाता है तो उस पर एक बाहर की ओर बल काम करता है, उस पर बाहर की ओर एक बल काम करता है, उसी बल को क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल। क्या कहते हैं उस बल को, उत्प्लावन बल या बॉयंट फोर्स कहते हैं, कहा जाता है। इसी डेफिनेशन को अगर इंग्लिश में देखें तो when an object is dipped, dipped यानी इमर्स्ड, ठीक है, मतलब डुबोया जाता है। When an object is dipped partially और फुली, या तो आंशिक रूप से या तो पूर्ण रूप से, आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से उसको डुबाया जाता है पानी में, तो a force is acting in outwards direction. तो एक फोर्स, एक बल कार्य कर रहा होता है किधर, बाहर की दिशा में, आउटवर्ड्स डायरेक्शन। यानी अगर वो वस्तु अंदर की तरफ डाली जा रही है तो बाहर की तरफ एक फोर्स लगेगा, और जो बाहर की तरफ फोर्स लगेगा वो क्या होगा, उसी बल को क्या कहेंगे हम, this force is buoyant force. इसी फोर्स को बॉयंट फोर्स या अपथ्रस्ट कहते हैं, अपथ्रस्ट यानी उत्प्लावन बल कहते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें एक और केस इंपॉर्टेंट ये होता है कि अगर किसी वस्तु को अंदर डुबोया जाता है तो जो उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है, ठीक है, ये, ये, इस, इसको क्या, इसको सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहेंगे, ठीक है, ये सीओजी है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी। तो जो बॉयंट फोर्स होगा उसकी लाइन और सेंटर ऑफ ग्रेविटी का पॉइंट हमेशा एक ही सीधी रेखा में होंगे, ठीक है, एक ही सीधी रेखा में होंगे। अगर सीधी रेखा में नहीं होंगे तो वस्तु डूब जाएगी, सीधी रेखा में नहीं होंगे तो वस्तु डूब जाएगी, ठीक है। तो कुल मिला के दोबारा मैं आपको बताता हूँ कि बॉयंट फोर्स एक ऐसा फोर्स होता है जो किसी वस्तु को अगर पानी में डुबोया जाता है तो पानी में डुबोए जाने का विरोध करता है। अगर पानी में डुबोया गया तो क्या ये बॉयंट फोर्स क्या चाहता है कि इसको निकाल के बाहर फेंको, इसको निकाल के बाहर फेंको, ये मैं पसंद नहीं, इसको निकाल के बाहर फेंको। अब बाहर फेंकने के लिए क्या करता है, वो एक बल लगाता है, उसी बल को क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल, अपथ्रस्ट या बॉयंट फोर्स, ठीक है, सब उसी को कहते हैं उत्प्लावन बल हिंदी में, और इंग्लिश में अपथ्रस्ट कहते हैं या बॉयंट फोर्स कहते हैं, ठीक है। डेफिनेशन क्लियर हो गया। अब मैं अपने आपको एक और चीज बताई, <coughs> सॉरी, मैंने आपको एक चीज और बताई कि जो वस्तु का सीओजी होता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, वो और बॉयंट फोर्स जो लग रहा होता है उस पर, वो एक सीधी रेखा में होते हैं। अगर एक सीधी रेखा में नहीं होंगे तो वस्तु डूबती जाएगी। वो किस बाद में पढ़ेंगे, वस्तु के डूबने और तैरने का केस हम बाद में पढ़ेंगे। अभी के लिए क्या होगा, इतना जानिए कि जो सीओजी होगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा, वो उस उत्प्लावन बल के सीधे एक, एक सीधी रेखा में होगा, ठीक है। यानी वस्तु का सीओजी यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी या गुरुत्व केंद्र और उत्प्लावन बल एक ही रेखा में होते हैं, एक ही रेखा में स्थित होते हैं। क्लियर? तो उत्प्लावन बल हो गया था। इसके बाद अगला टॉपिक क्या है हमारा, हाँ अच्छा ठीक है, ये देख लेते हैं उत्प्लावन बल। उत्प्लावन बल लगता कितना है, ठीक है। उस जब फोर्स को कैलकुलेशन करना था हमें, तो उत्प्लावन मतलब जब फोर्स को कैलकुलेट करना था तो साइंटिस्ट लोग जो थे उन्होंने क्या देखा कि उत्प्लावन बल उतना ही बल लगता है जितना हटाया गया द्रव का भार। अगर हम किसी वस्तु को, जैसे मान लो ये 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 पूरा पानी भरा हुआ है और ये वही मग है, ठीक है, इस मग को हम जल में डाल रहे हैं, इस मग को हम जल में डाल रहे हैं, एक मिनट, ये मग है, इस मग को हम जल में डाल रहे हैं, मान लो हमने आंशिक रूप से इतना डुबोया है, ठीक है। अब इतना डुबोने के बाद जो इतना पानी था वो हट गया, इतना पानी हट गया, तो हमें फोर्स, तो हमें अपथ्रस्ट जो फील होगा वो कितना फील होगा, वो उतना ही फील होगा जितना हमने द्रव हटाया है उसका भार होता है, ठीक है। अब किसी वस्तु का भार कितना होता है, भार बराबर एम जी, ऊपर लिखा है ना भार बराबर एम जी, हाँ भार बराबर एम जी, ठीक है। तो जितना भी जितना भी यहाँ पे द्रव हटा रहेगा उसका भार उतना ही फील हमें क्या होगा, अपथ्रस्ट फोर्स, उतना ही हमें अपथ्रस्ट फोर्स फील होगा, उत्प्लावन बल फील होगा। यानी उत्प्लावन बल यानी फोर्स अपथ्रस्ट, फोर्स अपथ्रस्ट बराबर हटाया गया द्रव का भार कितना होगा, M into G, mass into gravity. अब मास को हम क्या लिख सकते हैं, आप सभी लोगों को पता है, कल मैंने घनत्व की बात की थी, तो आप सभी लोगों को पता है कि डेंसिटी बराबर क्या होता है, डेंसिटी बेटा होता है मास बटे वॉल्यूम, है कि नहीं? तो यहाँ से हम एम की वैल्यू निकाल सकते हैं, density into volume D into V, ठीक है, mass equal to D into V. तो ये मास, मास की जगह वॉल्यूम इंटू डेंसिटी लिख दिया इंटू ग्रेविटी वी डी जी। ये हमारा फॉर्मूला होता है कि अपथ्रस्ट फोर्स कितना होता है, वी डी जी के बराबर, वी डी जी के बराबर, जिसमें वी क्या है, आयतन है, जो द्रव, जो ये जो द्रव है जो भरा गया इसका आयतन है, डेंसिटी क्या है, ये जो द्रव है उसका घनत्व है डेंसिटी, और जी क्या है 9.81 पर, पर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, गुरुत्व, गुरुत्वीय त्वरण है, कितना है, गुरुत्वीय त्वरण है, ठीक है। अब अगला टॉपिक देखते हैं। ये डेरिवेशन, डेरिवेशन तो कुछ था ही नहीं, खैर बस फॉर्मूला ही है, अभी डेरिवेशन तो आया कहाँ है। आगे देखते हैं। अब हमें नोट करने वाली बात क्या है, हाँ, उत्प्लावन बल के कारण ही कोई डूबी हुई वस्तु का भार वास्तविक भार से कम ज्ञात पड़ता है। अच्छा, अगर आपको, आपने ये नोटिस किया हो, आप कभी डूबे हैं, मतलब डूबे तो खैर क्या ही होंगे, आप कभी नदी वगैरह में नहाने गए होंगे तो क्या किया, आपने वो डुबकी ली जाती है ना, डुबकी ली जाए, डुबकी ली होगी, और जब डुबकी लेते हैं तो आपको क्या फील होता है कि आपका पेट की तरफ से पूरा वेट, पूरा वेट एकदम कम हो गया है। अब पेट के पास क्या है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, जब भी आपका वेट कम होगा तो सबसे अधिक पता कहाँ चलेगा, सबसे अधिक पेट पर पता चलेगा, ठीक है। इसलिए जब भी आप पानी के अंदर डूबते हैं, मतलब खैर आपने डूबा नहीं है, भगवान अगर कभी आप डूबे तो आप डूबे तो होंगे नहीं, लेकिन आप जब भी डुबकी लेते होंगे तो फील करिएगा कि आपका पूरा वेट एकदम कम दिखाई देता है, बहुत कम पता चलता है। वो क्यों पता चलता है? क्योंकि किसके कारण, अपथ्रस्ट फोर्स के कारण। आपका जो ग्रेविटी है, आपका जो मास इंटू एक्सेल, आपका जो भार है, आपका ग्रेविटी नहीं, आपका जो भार है, भार मतलब मास इंटू ग्रेविटी, आप ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, उसको जी, यानी मास इंटू स्मॉल जी जो आपका भार है उसका विरोध कौन कर रहा है, उसका विरोध एक अपथ्रस्ट फोर्स कर रहा है। यानी देखो एक बल है, ठीक है, ओह, ये मान लो ये कोई ये पानी है, जल है, ठीक है, यहाँ पे एक वस्तु डूबी हुई है, ठीक है। अब ये वस्तु नीचे की तरफ क्या है, एम जी, ऊपर की तरफ क्या है, हमारा फोर्स, अपथ्रस्ट फोर्स, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट करते हैं और हमें अपना भार कम फील होता है, हमें अपना भार क्या होता है, फील कम होता है। यही है उत्प्लावन बल। अब ये उत्प्लावन बल ऊपर फोर्स अपथ्रस्ट, अपथ्रस्ट फोर्स लग रहा है, इसी कारण तो हमें अपना भार कम हो रहा है। तो उत्प्लावन बल के कारण ही डूबी हुई वस्तु का भार वास्तविक भार से कम ज्ञात पड़ता है, ठीक है। Due to upthrust force the weight of the body immersed in liquid feels less than the actual weight. जो उसका वास्तविक भार होता है, आप खुद नोटिस करिएगा, जो आपका वास्तविक भार होता है वो कम मालूम पड़ता है जब आप पानी के अंदर डूब रहे होते हैं। डूब तो नहीं रहे होते, जब भी आप डुबकी ले रहे होते हैं तब आप चीजें फील कर सकते हैं, है कि नहीं। अच्छा, कितने लोग हैं जो नदी वगैरह में नहाए हैं?
सभी लोग नदी में तो नहाए होंगे, अगर नदी में नहीं नहाए तो वो गाँव पे क्या होता है, एक ट्यूबवेल होती, ट्यूबवेल हाँ टंकी जैसी होती है, उसमें तो नहाए ही होंगे, ठीक है, उसमें भी लोग डुबकी मारते हैं। तो जब उसमें डुबकी मारेंगे या तालाब वगैरह में डुबकी मारेंगे तो आपको खुद फील होगा कि आपका वेट बहुत कम हो चुका है, ठीक है। वो जो वेट कम होता है, भार में जो कमी आती है वो किसके कारण आती है, वो हमारे अपथ्रस्ट फोर्स के कारण आती है। क्लियर है? हमारा जो अगला टॉपिक है वो क्या है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल। हमारे चैप्टर का नाम था क्या, हाइड्रोस्टैटिक्स एंड आर्किमिडीज प्रिंसिपल। तो जिसका आर्किमिडीज प्रिंसिपल वाला पार्ट है वो अब आने वाला है। बताओ सभी लोग क्लियर हैं? अभी तक के सारे टॉपिक से क्लियर है? अब हम आर्किमिडीज प्रिंसिपल शुरू करें। तो जब ये उत्प्लावन बल की स्टडी की जा रही थी तो आर्किमिडीज सर थे हमारे। आर्किमिडीज सर ने सोचा, आर्किमिडीज मतलब एक पुराने दार्शनिक थे, उन्होंने सोचा, दार्शनिक थे वैज्ञानिक भी थे, तो उन्होंने क्या सोचा, उन्होंने सोचा कि कोई वस्तु है उसके अपथ्रस्ट फोर्स मतलब जो अंदर डुबोई जाती है तो कितना पानी बाहर निकालती है। अगर कोई वस्तु जो है अंदर डुबोई जाती है तो कितना बाहर पानी बाहर निकालती है, इसके बारे में उन्होंने सोचा और एक नियम दिया जिसे हम क्या कहते हैं, आर्किमिडीज का सिद्धांत या आर्किमिडीज प्रिंसिपल। क्लियर? क्लियर? अब वो प्रिंसिपल था क्या, ये सोचते हैं, उनका बस सोचना इतना था कि अगर किसी वस्तु को हम अंदर डुबोएँगे तो कितना पानी डिस्प्लेस करेगी, कितना पानी बाहर निकालेगी, ठीक है। ये चीज बस सोचा, सोचा उसने छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया और उसी एक्सपेरिमेंट में जो ऑब्जर्वेशन मिली उसके अकॉर्डिंग उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया। ये स्टेटमेंट क्या कहता है, आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या है कि आर्किमिडीज के अनुसार the weight loss, the weight loss felt when an object is dipped in the water is equal to the weight loss of weight of water displaced by object। मतलब आर्किमिडीज ने कुल मिला के इतना बताया, इसे देखो ये वस्तु है, मतलब ये कंटेनर है, इसमें हमारा जल रखा गया है, ठीक है, पूरा मान लो, ठीक है। अब हम बाहर से लाते हैं कोई वस्तु, इस पर डुबोते हैं, ठीक है, बाहर से हमने कोई वस्तु लाई, डुबोई, उसने इतना, उस वस्तु ने इतना जल क्या है डिस्प्लेस किया, अब जो इतना जल है वो बाहर रिस्क गिर जाएगा, ठीक है, बाहर की तरफ इधर से भी इधर से भी गिर जाएगा, जल जो है बाहर की तरफ गिरेगा, ठीक है। अब ये जल जो गिरा उसका वॉल्यूम मतलब उसका मास कितना था, उसका मास उतना ही था जितना इस वस्तु का मास है जो कि अंदर गया, ठीक है, जितना इस वस्तु का मास है जो अंदर गया उतना ही मास का पानी बाहर गिर जाएगा। आर्किमिडीज ने केवल इतनी बात कही कि जो हमारा, जब किसी वस्तु को अंदर डुबोया जाता है तो वो उतना ही वो उतना ही पानी, जितना पानी डिस्प्लेस करता है उतना ही क्या लगता है हमारा, उतना ही वेट लॉस फील होता है। मतलब जितना पानी इस कंटेनर से बाहर गया उतना ही इसका भार कम लगेगा, ठीक है, उतना ही वेट लॉस फील होगा। बताओ।
ठीक है, आर्किमिडीज के अनुसार क्या है कि जब किसी वस्तु को पानी में डुबाया जाता है तो अपथ्रस्ट फोर्स के कारण, अपथ्रस्ट फोर्स के कारण क्या होता है कि हमें भार में कमी महसूस होती है। तो भार में कितनी कमी महसूस होती है? भार में केवल उतनी कमी महसूस होती है जितना पानी उस वस्तु द्वारा डिस्प्लेस किया जाता है, जितना द्वारा उस, जितना पानी उस वस्तु द्वारा हटाया जाता है। अगर उस वस्तु ने एक किलोग्राम पानी, एक किलोग्राम फोर्स का पानी हटा दिया है तो उसके भार में कितनी कमी आ जाएगी? एक किलोग्राम का। अगर उस वस्तु ने दस किलोग्राम पानी हटा दिया तो उसके भार में कितनी कमी आ जाएगी? दस किलोग्राम की। ठीक है, ये चीज समझ में आ रही है कि कोई वस्तु पानी में अगर है, पानी में डाली गई है तो उस, उसकी भार में कितनी कमी आएगी? उसके भार में अपथ्रस्ट के कारण उतनी ही कमी आएगी जितना वो पानी, जितना, जितने भार का पानी वो डिस्प्लेस कर रहा है। ठीक है, उसके भार में उतनी ही कमी आएगी जितने भार का पानी वो डिस्प्लेस कर रहा है या हटा रहा है। यही हमारा सिद्धांत था, यही हमारा स्टेटमेंट था। The weight loss felt when an object is dipped in the water is equal to the weight of water displaced by object. यानी जो हमें भार में कमी महसूस होती है, जो आभासी भार महसूस होता है, उसमें जो कमी आती है वो कितना आती है? वो केवल उतना ही आती है जितना वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस किया जाता है, जितना पानी, जित, मतलब जिस भार का पानी डिस्प्लेस किया जाता है या हटाया जाता है उस वस्तु द्वारा। किसी पिंड को डुबाने पर उसके भार में जो अनुभव की गई कमी होती है वो किसके बराबर होती है? वो उसके द्वारा हटाए गए जल के बराबर होती है। मतलब जितना जल का भार हटाया जाएगा उतनी ही भार की कमी उस पर महसूस होगी। ये था क्या? आर्किमिडीज का सिद्धांत। ये हमारे आर्किमिडीज दादा का सिद्धांत था। अच्छा, अब वस्तु द्वारा हटाया गया भार mg, वस्तु द्वारा हटाया गया भार मान लो mg है, तो उत्प्लावन बल हमारा कितना था? वी रो जी। हमने स्टडी किया था वी डी जी। अब डी की जगह जो हमारा डेंसिटी है उसको रो, रो नहीं सिग्मा, उसको सिग्मा मान लेते हैं, वी सिग्मा। रो तो हमारा ऐसे बनता है और सिग्मा हमारा ऐसे बनता है। ठीक है, तो थोड़ा मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ। तो जो उत्प्लावन बल है कितना है वो वी सिग्मा जी है। सिग्मा क्या है? डेंसिटी। ठीक है, सिग्मा क्या है? उस वस्तु की डेंसिटी। और डब्ल्यू ए बराबर क्या है? वी डी जी। डी क्या है? उस द्रव की डेंसिटी। डी हमारे द्रव की डेंसिटी और सिग्मा उस वस्तु की डेंसिटी। तो आभासी भार जो फील होगा वो वास्तविक भार, आभासी भार जो होगा वो वास्तविक भार माइनस उत्प्लावन बल। जो मैंने आर्किमिडीज ने क्या बताया, अकॉर्डिंग टू आर्किमिडीज, यानी आर्किमिडीज के अनुसार, आर्किमिडीज के अनुसार, आर्किमिडीज ने ये तो बताया कि जो आभासी भार हमें फील होगा वो क्या होगा, वास्तविक भार में उतना ही कमी आ जाएगा जितना उत्प्लावन बल होगा, है कि नहीं। तो वी डी जी यानी जो वास्तविक भार होगा, वास्तविक भार कितना है, V D G minus V sigma G, V sigma G, और आभासी भार बराबर V G D minus sigma, ये फॉर्मूला बन जाएगा। यहाँ पे वी क्या है, द्रव का आयतन है, और डी क्या है, वस्तु का घनत्व है, और सिग्मा क्या है, द्रव का घनत्व। सिग्मा क्या है, द्रव का घनत्व, सिग्मा द्रव का घनत्व, और डी क्या है, वस्तु का घनत्व। क्लियर? तो द्रव के अंदर वस्तु का आभासी भार क्या हो जाएगा, द्रव के अंदर वस्तु का आभासी भार वास्तविक भार माइनस उत्प्लावन बल। इसी को हम लिख सकते हैं V G D minus sigma, V G D minus sigma. बताओ अभी तक की सारी चीजें क्लियर है सभी को?
अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट पेज पर क्या है? अच्छा नेक्स्ट पेज पर, हाँ ठीक है, तो एक बार सारी चीजें रिवाइज कर देता हूँ दोबारा से, उसके बाद एप्लीकेशन में पढ़ना है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल का एप्लीकेशन, ठीक है। देखो एक बार दोबारा से देखो, ये क्लास आपकी थोड़ी सी छोटी रहेगी, इसीलिए मैंने पहले मतलब समय कम था इसलिए मैंने सब कुछ पहले से लिख के रखा था, आपको बस मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अगली क्लास से दोबारा सामने से लिखूंगा, सामने से एक्सप्लेन करूंगा, वो सब चलता रहेगा, लेकिन आज थोड़ा समय कम है इसलिए इतना ही रहेगा class. Laws of liquid pressure दो हमने पहले ही बात की थी। पहला क्या था कि प्रत्येक बिंदु पर समान, प्रत्येक बिंदु पर बाहर की ओर बल लगाया जाता है, प्रत्येक बिंदु पर बल बाहर की ओर लग जाता है, और द्रव दाब किसके गहराई के समानुपाती होता है। समानुपातिक कह लो या अनुक्रमानुपातिक कह लो, एक ही बात होती है, प्रोपोर्शनल होता है किसके, गहराई के, पी प्रोपोर्शनल टू एच। ऐसा क्या होता है क्योंकि डी एक लिक्विड के लिए कांस्टेंट, हर जगह डी बराबर, और जी तो पूरे पृथ्वी पर ही कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। अब द्रव के भीतर किसी क्षैतिज तल पर प्रत्येक बिंदु पर दाब समान रहता है, मतलब किसी एक क्षैतिज तल लेंगे, एक क्षैतिज तल लेंगे जिसके लिए हाइट बराबर, हाइट बराबर, डेंसिटी पहले बराबर, ग्रेविटी बराबर ही है, तो पी क्या होगा, हर बिंदु पर बराबर निकलेगा, ठीक है। यही हमारा पास्कल का नियम भी है। पास्कल का नियम क्या कहता है कि प्रत्येक बिंदु पर जो गहराई, प्रत्येक मतलब किसी क्षैतिज तल पर किसी समान गहराई पर प्रत्येक बिंदु पर जो होगा भार वो बराबर, बल जो बराबर होगा। अच्छा ठीक है। स्थिर द्रव में क्या होता है, किसी बिंदु द्वारा प्रत्येक दिशा में समान दाब लगाया जाता है, ठीक है। वही बात है कि अगर कोई बिंदु है, स्थिर द्रव के अंदर कोई बिंदु है, वो प्रत्येक दिशा में ऊपर की तरफ, दाएं बाएं नीचे, हर तरफ में जो बल लगाएगा वो समान होगा, पी वन बराबर पी टू बराबर पी थ्री, ठीक है। वही चीज इंग्लिश में लिखा है। अब हिंदी में क्या और क्या लिखा है, समान गहराई पर दो द्रवों के बीच द्रव का अंतर उनके घनत्व पर निर्भर करता है। भाई गहराई यानी एच को हमने बराबर कर दिया, गहराई यानी एच बराबर, और जो हमारा जी है वो पहले बराबर है, तो जो डेंसिटी होगी वो दो द्रवों की अलग अलग डेंसिटी होगी, तो जो द्रव दाब के बीच में अंतर आएगा, जो द्रव और दाब के बीच में अंतर आएगा वो किस पर निर्भर करेगा, वो निर्भर करेगा हमारा डेंसिटी यानी घनत्व पर। क्लियर है? सारे liquid pressure clear, liquid pressure के सारे लॉ क्लियर हैं, द्रव दाब के सभी नियम क्लियर हैं कि नहीं बताओ? चलो भैया बहुत सही, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं बॉयंट फोर्स की, यानी अपथ्रस्ट है उत्प्लावन बल। सॉरी, उत्प्लावन बल के बारे में मैंने आपको ये बताया कि जो जब भी किसी वस्तु को पानी में डुबाया जाता है तो पानी उस वस्तु को बाहर निकालना चाहती है, जिस बल से निकालना चाहती है उसी को क्या कहते हैं, उसी को कहते हैं उत्प्लावन बल यानी अपथ्रस्ट। अपथ्रस्ट या उत्प्लावन बल या बॉयंट फोर्स दोनों एक ही चीज होती है। किसी वस्तु को पानी में डुबोए जाने पर वो पा, जो पानी होता है वो वस्तु को बाहर निकालना चाहता है, उसके अंदर रहने का विरोध करता है, जिस बल से बाहर निकालने की कोशिश करता है उसे उत्प्लावन बल कहते हैं। डेफिनेशन देखने जाए तो किसी वस्तु को आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से डुबोने पर उस पर बाहर की ओर एक बल लगता है, उसे बल को क्या कहते हैं, उत्प्लावन बल। और वो जो बल लगता है वो वस्तु के सेंटर ऑफ ग्रेविटी सीओजी के से एक ही रेखा में होता है, ठीक है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी और वो बल एक ही रेखा में होते हैं। ये क्या है हमारा उत्प्लावन बल। अच्छा, उत्प्लावन बल के बारे में हमने थोड़ा और जाना क्या कि वी फोर जो अपथ्रस्ट फोर्स होता है वो किसके बराबर होता है, वी डी जी के बराबर, ठीक है। अब यहाँ पे हमने वी डी जी लिया, इसी चीज को आगे हम वी सिग्मा जी लिख लेंगे, ठीक है, एक ही चीज है।
डेंसिटी को डी कह लो या सिग्मा कह लो, एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ पे वी डी जी है हमारा उत्प्लावन बल का मान, क्लियर है। अच्छा आगे देखते हैं, उत्प्लावन बल के कारण ही कोई डूबी वस्तु का भार वास्तविक भार से कम होता है, ठीक है, वास्तविक भार से कम होता है। इसी पर हमने आर्किमिडीज ने अपना सिद्धांत दिया। कितना कम होता है, उन्होंने कहा इतना ही कम होता है जितना ये डिस्प्लेस करता है पानी, ठीक है, जितना पानी डिस्प्लेस करता है उतना ही कम होता है, क्लियर। अच्छा उसके बाद देखते हैं आर्किमिडीज का सिद्धांत बेसिकली वही है, मैंने आपको बता दिया था, weight loss felt when an object is dipped in the water is equal to the weight of water displaced by the object, clear. नवा क्या था हमारा, वस्तु द्वारा हटाया गया जल का भार mg, यानी वही वी सिग्मा जी और डब्ल्यू बराबर वी डी जी, उसके अनुसार क्या हो जाएगा आभासी भार बराबर V G D minus sigma. Sigma क्या है, द्रव का, डी क्या है, वस्तु का, ठीक है। यहाँ पे सारी कोटेशंस लिखी हुई हैं। उसके बाद हमें कल क्या पढ़ना है, एप्लीकेशन ऑफ आर्किमिडीज प्रिंसिपल, फिर प्रिंसिपल ऑफ फ्लोटिंग, फिर रिलेटिव डेंसिटी और मैनोमीटर, खत्म, ठीक है। तो एक लेक्चर या एक लेक्चर और लगेगा और उसके बाद क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आप सारी चीजें समझ पाओगे। थोड़ा सा छोटा है वीडियो, थोड़ा सा छोटा है क्योंकि मुझे थोड़ा काम है, लेकिन कल से क्या होगा, कल से वापस से नॉर्मल क्लासेस चलेंगी जैसे हम लोग बड़े बड़े वीडियोस लाते हैं वैसे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। लाइक, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर से जरूर करिएगा, और अगर कोई क्वेश्चन बचा हो तो कमेंट बॉक्स खुला है, आप प्लीज वहाँ पे पूछ सकते हैं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।